अस्सलाम Welcome to Ambitious Robotics and IT Solution. This is me, your instructor Naila Atta Bhatti. Office management के फोर्टीन लेक्चर में आपको खुश आमदीद। आज के इस लेक्चर में हम एम एस वर्ड की टेबल ऑफ एम एस वर्ड के अंदर टेबल ऑफ कंटेंट बनाना सीखेंगे कि टेबल ऑफ कंटेंट कैसे बनाते हैं। आ, हम लोग एम एस वर्ड ओपन कर लेंगे, ठीक है। यहाँ मैं कोई कंटेंट लिखती हूँ, मैं नीचे की तरफ ही आ जाती हूँ। जैसे मैं यहाँ लिखती हूँ कंप्यूटर और उसके बारे में कोई पैराग्राफ, रैंडम पैराग्राफ लेने का तरीकाकार मैंने आपको बताया हुआ था। और एक और टॉपिक लेती हूँ हार्ड वेयर, और उसके मुतालिक कोई रैंडम पैराग्राफ मैं ले लेती हूँ। जैसे मैंने फाइव कर दिया, पांच पैराग्राफ ले ले। इसके बाद मैं एक और लेती हूँ, ठीक है, और इसके बाद मैं इसके रैंडम पैराग्राफ ले लेती हूँ। इसी तरह मैं एक और लेती हूँ जनाब एम्बिशियस, और इसके लिए भी कोई रैंडम पैराग्राफ मैं ले लेती हूँ, जैसे पांच रैंडम पैराग्राफ या चार, जो भी आपने लेना। अब मैं चाहती हूँ यहाँ टेबल ऑफ कंटेंट बन जाए। जैसे मैं क्लिक करूँ तो ये यहाँ पे उसके पता चल जाए कि इस पेज पे कौन सा टॉपिक हमारा पड़ा हुआ है। तो हम यहाँ आएंगे, सबसे पहले पहले ये हेडिंग हेडिंग वन में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। एक होती है हेडिंग, सुपर हेडिंग, एक होती है सब हेडिंग। सबसे पहली जो है वो हेडिंग वन होगी और हेडिंग वन के अंदर हेडिंग टू सब हेडिंग होगी, ठीक हो गया। अब ये हेडिंग है, कंप्यूटर है, और उसी ये भी हेडिंग है, हार्डवेयर भी हेडिंग है, उसके अंदर कोई सब हेडिंग नहीं है। अब सॉफ्टवेयर ये भी हेडिंग ही है, कोई सब हेडिंग में नहीं आ रही, ठीक है। अब हम यहाँ आते हैं एम्बिशियस और इसको भी हेडिंग में कर लेते हैं। अच्छा देखिए ये नीला हुआ है, एक पार्टिकुलर फॉन्ट साइज में ये सारा कुछ कन्वर्ट हो गया है, ठीक हो गया। अच्छा अब हम यहाँ आते हैं और रेफरेंसेस में जाएंगे। कहाँ जाएंगे? रेफरेंसेस, यानी रेफरेंस जनरेट करने लगे हम लोग। हम यहाँ आएंगे टेबल ऑफ कंटेंट में और ऑटोमेटिकली कंटेंट ये बना देगा। अब ये देखें पेज नंबर वन पे आपका कंप्यूटर है, पेज नंबर टू पे ये है, है और पेज नंबर टू पे एम्बिशियस ही है। आपने वहीं जाना है, आप यहाँ लेके जाएं, आपको खुद गाइड कर रहा है, वो कह रहा है कंट्रोल प्लस क्लिक। देखिए जब आप कंट्रोल का बटन दबाएंगे तो ये हाथ बन जाएगा, जब आप क्लिक करेंगे आप पार्टिकुलर जगह पे पहुंच जाएंगे। अब फर्ज करो मैं ये अगले पेज पे ले आई हूँ एम्बिशियस, यहाँ पे भी क्या हो जाना चाहिए, पेज नंबर थ्री। तो जब चेनिंग आप कर लें तो आप यहाँ पे आके इंटायर टेबल पे अपडेट कर दें। ये देखें ये पेज नंबर थ्री हो गया। अच्छा देखिए हेडिंग के अंदर सब हेडिंग्स होती हैं, ठीक है। इससे पहले हम आ, सब हेडिंग की तरफ मूव करें, पहले हम ये देख लेते हैं कि ये हेडिंग का है, ये नीला रंग ही क्यों हुआ, कोई और रंग क्यों नहीं हुआ। तो अप्लाई स्टाइल्स, ठीक है, मॉडिफाई, और आपने क्या है, क्या चेंजिंग करनी है, हेडिंग की चेंजिंग करनी है, तो आप एक काम करें, पहले हेडिंग पे क्लिक करें, फिर मॉडिफाई कर दें। ठीक है, ये अब हेडिंग आपको ऊपर सेलेक्ट हुआ हुआ है। रंग जो भी आप करना चाहें, जैसे मैं रंग इसका ये कलर रंग करना चाहती हूँ और इसका जो साइज़ है वो एक पार्टिकुलर आप फिक्स कर दें, बीस कर दें, बोल्ड कर देगा, अटैलिक कर देगा और अंडरलाइन भी कर देगा। अब आप इस पर क्लिक करें तो देखिएगा पूरे पेज पे ये अंडरलाइन भी है और उसी पार्टिकुलर फॉन्ट के अंदर है जो आपने यहाँ पे फिक्स किया था। अच्छा, एक होती है सब हेडिंग। हेडिंग के अंदर एक और हेडिंग, उसको हम कहते हैं सब हेडिंग। जैसे कायदे आज़म एक मेन हेडिंग है, वो हेडिंग वन होगी, उसके अंदर सब हेडिंग्स है, जैसे वफ़ात, विलादत और इब्तदाई तालीम, ये क्या है सारी उसकी सब हेडिंग्स हैं। तो अब फ़र्ज़ करो कंप्यूटर एक सुपर हेडिंग थी और लेकिन सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर उसके अंदर सब हेडिंग थे। तो मैं एक काम करूंगी कि ये जो हार्डवेयर है इसको करूंगी सेलेक्ट, हेडिंग वन में हेडिंग टू सब हेडिंग है, हेडिंग टू में हेडिंग थ्री सब हेडिंग होगी। ठीक है, जितने मतलब कि आप उसको कैटेगरी करते जाएंगे तो वो आपकी डिपेंड करता है कि हेडिंग्स के अंदर भी मज़ीद हेडिंग्स आ सकती हैं। ये हेडिंग टू, अब ये देखें, ध्यान से देखिएगा, ना ये अटैलिक में है ना ये बोल्ड में है, लेकिन जो हेडिंग वन था तो वो उसमें था। अब उसमें क्या हुआ, पहले हम ऊपर टेबल ऑफ कंटेंट में आपको लग रहा हो कोई तब्दीली नहीं, तब्दीली आएगी, अभी देखिएगा कि ये देखें, ये तब्दीली आ गई। चले मजाक ये पाकिस्तान में भी कहा गया कि तब्दीलियाँ आई गई, तो देखिए जी टेबल ऑफ कंटेंट के अंदर भी एक चेंजिंग आ गई कि ये हेडिंग्स के अंदर एक सब हेडिंग बन गई। ठीक हो गया। अच्छा जी, अब नोट ये कीजिएगा कि हेडिंग वन पे तो वो पार्टिकुलर फॉन्ट अप्लाई हैं, बट हेडिंग टू पे नहीं है, डिफरेंट है। तो आपने चेंजिंग हेडिंग वन को की थी, हेडिंग टू को चेंज करना है, आप यहाँ आए, अप्लाई स्टाइल्स पे जाएं और मॉडिफाई पे जाएं और इसका रंग आपको जो भी मुनासिब लगे, आप रंग वगैरह जो साइज़ आपने चेंजिंग करनी है। आप देखिएगा कि जो हेडिंग टू है वो रेड में होंगे, ये देखें। ठीक है, होपफुली आपको बुक बनाने के बाद टेबल ऑफ कंटेंट बनाने आ गए होंगे। आज की आपकी एक टास्क है, पूरे वीक के अंदर आपने क्या करना है, एक बुक कंपोज करनी है और उस बुक के टेबल ऑफ कंटेंट आपने बना के मुझे व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर सेंड कर देना है या ईमेल कर दीजिएगा info at the rate of ambitious dot com. ठीक है, तब तक सेव रहें, अपने घरों में रहें। अल्लाह हाफिज़।